pubg तो यार हम सभी खेलते हैं, हम सारी गन्स के बारे में जानते हैं, हर लोकेशन को जानते हैं, चप्पा चप्पा जानते हैं एंगल का, यहाँ तक कि ये भी जानते हैं कि किन लोकेशन पे फ्लेयर गन मिलने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। लेकिन यार आज की इस वीडियो में आप लोगों को pubg के कुछ ऐसे facts बताने वाला हूँ जो कि आप में से मोस्ट ऑफ द पीपल ने नहीं सुने होंगे। वीडियो पूरी देखना, सारे facts को जानना, अच्छी लगे तो लाइक कर देना, और ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो यार तुम लोग को पता है कि क्या करना है, फटाफट से जाओ कर दो चैनल को सब्सक्राइब। अब मैं मिलता हूँ आप लोगों से एक छोटे से इंट्रो के बाद। अगर आप pubg खेलते हो तो आप लोगों ने जरूर एक गन का नाम सुना होगा जो कि है एम टू फोर नाइन। ये जो गन है ये आप लोगों को फ्लेयर ड्रॉप्स में देखने को मिल जाती है। ये pubg में एक वही लौती गन है जिसमें एक बारी में सौ रीलोड होते हैं। तो क्या आप लोगों को पता है ये जो गन है ये एक्चुअल में रियल है। असलियत में इस गन का यूज किया जाता है आर्मी में, और इस गन का जो वेट है वो साढ़े सात किलो है। जी हाँ, सेवन पॉइंट फाइव केजीज। इस गन को हर कोई उठाकर नहीं चला सकता। इस गन को उठाने के लिए आपको बहुत ही स्ट्रॉन्ग मसल चाहिए होंगे। आर्मी में इस गन को उठाने की हर किसी को परमिशन नहीं दी जाती। इस गन को सिर्फ वही उठा सकता है जिसमें बहुत ज्यादा ताकत हो, जिसके मसल्स बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो, और उन लोगों को इस गन को चलाने की एक स्पेशल अलग से ट्रेनिंग भी दी जाती है। Isn't it awesome? PUBG में बीपी क्या होता है तो हम सभी को पता है। बीपी यानी ब्लड प्रेशर नहीं, बीपी मतलब बैटल पॉइंट्स। अब ये वही छोटे गोल्डन सिक्के होते हैं जिनसे हम लोग क्रेट्स खरीदते हैं। ना ना ना, बड़े क्रेट्स नहीं, सिर्फ छोटे वाले क्रेट्स जो सात सौ सात सौ बीपी के आते हैं, मतलब सस्ते वाले क्रेट्स जहां पर कुछ भी देखने को नहीं मिलता। सिर्फ हमारा काम वहां पे ये होता है कि फटाफट से क्रेट को खरीदे, फिर वहां से जो सामान मिले उसको डिसमेंटल कर ले और वहां से सिल्वर वाले सिक्के ले ले। तो बीपी का मतलब तो आप लोगों को पता है बैटल पॉइंट्स होता है, लेकिन क्या आप लोगों को पता है कि यूसी क्या होता है? तो बहुत ही कम लोग ऐसे जो लोग एक्चुअल में यूसी की फुल फॉर्म जानते हैं। यूसी की जो करेक्ट फुल फॉर्म है वो अननोन करेंसी है। अब अननोन करेंसी रखने के पीछे एक बहुत ही बड़ा रीजन ये है कि pubg यार पहली बात तो पूरी वर्ल्ड में खेली जाती है, मतलब हर जगह pubg को बहुत ही ज्यादा खेला जाता है, बहुत ही ज्यादा प्यार दिया जाता है। तो इसलिए यार pubg अगर कोई स्पेसिफिक एक कंट्री की करेंसी रख देती, फॉर एग्जाम्पल अगर वो सिर्फ डॉलर रखती तो यार बाकी की कंट्री के लिए अनफेयर हो जाता। तो इसलिए pubg ने कोई स्पेसिफिक करेंसी ना रखते हुए इसको अननोन करेंसी का नाम दिया है। क्या आप लोगों को पता है कोरोना वायरस फैलने के बाद जब से पूरी दुनिया में लॉकडाउन हुआ है, मतलब हर कंट्री में लॉकडाउन हो गया था, तो pubg एक ऐसी गेम थी जो कि सबसे ज्यादा खेली जाती थी। तो अब अगर मैं आप लोगों को बताऊं pubg मोबाइल का रेवेन्यू जो कि सिर्फ एक महीने से कलेक्ट हुआ है मई 2020 में जब लॉकडाउन हो चुका था, तो वो 200 मिलियन था। अगर इसको इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करके बताऊं तो यार 1511 करोड़ से भी ज्यादा, मतलब जितना रतन टाटा ने इंडियन गवर्नमेंट को डोनेट किया है 1500 करोड़, उससे भी ज्यादा। तो आप लोग सोच सकते हो कि pubg का क्रेज लॉकडाउन के वक्त कितना ज्यादा बढ़ गया था। जब भी आप pubg खेलते हो और पैराशूट से नीचे उतरते हो तो कई बार ऐसा होता नहीं कि आप लोगों को कोई गन नहीं मिलती, तो उस टाइम यार अगर आपके सामने कोई एनिमी आता तो आप उसको पंच से मारना प्रेफर करते हो, मतलब मुक्के ही मुक्के देते हो। तो क्या आप लोगों को पता है जब आप एक नॉर्मल मुक्का मारते हो तो उसका जो डैमेज होता है वो अट्ठारह होता है, लेकिन जब आप कोई मुक्का कूद के मारते हो जिसको सुपरमैन पंच बोला जाता है तो उसका डैमेज थर्टी एट होता है। तो अगली बार अगर कोई हॉट ड्रॉप पे उतरते हो और आपको गन नहीं मिलती और आपकी पंच फाइट हो रही हो तो प्रेफर करना कि आप सुपरमैन पंच ही दो, रोमन रिंग्स वाला नहीं लेकिन यहाँ पर pubg वाला, ताकि जो आप सामने वाले बंदे को डैमेज दो वो नॉर्मल पंच के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा हो।
क्या आप लोगों को पता है जो pubg का 2018 का रेवेन्यू था वो 920 मिलियन था और 2019 में ये बढ़कर 1.3 बिलियन हो गया था। अगर इसको इंडियन करेंसी में बताऊं तो ये 9826 करोड़ से भी ज़्यादा बनता है। मतलब सोच सकते हो pubg अकेले कितना ज़्यादा पैसा कमाता है। और pubg के जो मेन पैसे आते हैं वो रॉयल पास से आते हैं। आप में से बहुत सारे लोग जो pubg में रॉयल पास खरीदते हो सिर्फ स्किन्स के लिए या फिर रिमोट के लिए, तो उन्हीं पैसों से pubg ने 1.3 बिलियन कमाए हैं। सो स्टॉप वेस्टिंग मनी। अगर आप pubg खेलते हो तो आप लोगों ने वहाँ पे अलग अलग तरह के व्हीकल्स चलाए होंगे, चाहे फिर बात करूँ डासिया की, जीप की, बगी की या फिर बाइक की, हर तरह के व्हीकल आप लोगों ने चलाए होंगे। लेकिन क्या आप लोगों को पता है जो व्हीकल बगी है उसकी जो बैक साइड होती है वो बुलेट प्रूफ होती है। मतलब कि अगर कोई बगी चल रही है, आप उसको पीछे से मार रहे हो और वो गोली अगर बगी की बैक साइड पर लग रही है तो बगी को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। बगी पीछे से टोटली बुलेट प्रूफ होती है। तो अगली बार से जब भी अगर आपको किसी बगी को फोड़ना हो तो उसको आगे से फोड़ना या फिर साइड से, क्योंकि बगी को पीछे से मारने से उसको कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। और ये फैक्ट बहुत ही कम लोग जानते हैं। pubg पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा चलने वाला गेम है, सबसे ज़्यादा pubg को खेला जाता है पूरी दुनिया में। लेकिन क्या आप लोगों को पता है 2019 की रिपोर्ट्स के मुताबिक सिर्फ दो कंट्री ऐसी है जिनके अगर हम pubg यूजर्स को कैलकुलेट करें तो वो टोटल pubg यूजर्स के कंपैरिजन में 50% बन जाते हैं। मतलब कि सिर्फ दो ही ऐसी कंट्री जिनके अगर हम ऑनलाइन pubg प्लेयर्स को कैलकुलेट करें तो वो टोटल pubg के सर्वर के अकेले 50% बन जाते हैं। पहली कंट्री यहाँ पर आती है चाइना, जिसमें pubg के टोटल जितने भी वर्ल्ड में लोग खेल रहे हैं उसमें से 33% लोग अकेला चाइना को बिलोंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आती है इंडिया, जिसमें 21% लोग इंडिया को बिलोंग करते हैं। मतलब कि क्या आप सोच सकते हो अगर हम इन दोनों ही कंट्री के परसेंटेज को प्लस कर दे तो 54 बनता है। मतलब अकेली दो ही कंट्री ऐसी है जो कि pubg के 50% ऑफ द प्लेयर्स को होल्ड करती है। pubg वालों के लिए इंडिया और चाइना बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्रीज है, क्योंकि इन दो कंट्रीज में pubg का क्रेज बहुत ही ज्यादा है। M four one six gun हर किसी को पसंद है, लेकिन जब भी आप एम फोर वन सिक्स ढूंढने जाते हो तो उसके बदले जो सबसे कॉमनली गन आप लोगों को मिल जाती है वो एम सिक्सटीन ए फोर है, एम वन सिक्स ए फोर। ये जो गन है ये सबसे ज़्यादा कॉमन pubg में देखने को मिलती है। लेकिन क्या आप लोगों को पता है असलियत में भी ये गन सबसे ज़्यादा कॉमन है, मतलब कि असलियत में भी सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होने वाली ये गन है जिसको आर्मी में यूज़ किया जाता है। ये जो गन है सबसे पहले यूएस फोर्स में डिप्लॉय हुई थी वियतनाम वॉर के दौरान, तो इसलिए आप लोगों को pubg में ये गन सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि एक्चुअल में एक साल में जो सबसे ज़्यादा गन प्रोड्यूस होती है वो एम वन सिक्स ए फोर है। अब असलियत में इसका नाम कुछ और है, लेकिन गेम के मुताबिक इसका नाम एम वन सिक्स ए फोर ही है। pubg गेम में इतने ज़्यादा ग्लिचेस, इतने सारे बग्स हैं, मतलब कभी कोई बंदा कंटेनर में फंस जाता है तो कभी कोई गाड़ी में फंस जाता है। मुझे पक्का पता है अगर आप लोग pubg खेलते हो तो आप में से मोस्ट ऑफ द पीपल के साथ ये हुआ होगा, या तो आप लोग कभी गाड़ी में फंस गए होगे या फिर आप लोग कभी कोई कंटेनर में घुस गए होगे। इस तरह के ग्लिचेस pubg में बहुत होते हैं। लेकिन क्या आप लोगों को पता है जितने भी बग और ग्लिचेस आप अभी फेस करते हो वो 2017 साल के सामने कुछ भी नहीं है। मतलब कि 2017 साल में pubg एक ऐसी गेम थी जो कि सबसे ज़्यादा buggiest game of the year थी, मतलब इस गेम में सबसे ज़्यादा बग थे उस साल में। तो आप खुद इमेजिन करके देख लो कि अभी जब pubg में इतने ज़्यादा ग्लिचेस देखने को मिलते हैं तो ईयर 2017 में जब pubg को most buggiest game of the year बोला गया था तब pubg में कितने ज़्यादा ग्लिचेस होंगे। अगर कोई बंदा 2017 से pubg खेलता आ रहा है तो वो मेरी बात को अच्छे से रिलेट कर पा रहा होगा। नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि आप लोग pubg के कितने पुराने प्लेयर हो।
हर pubg की स्क्वाड में एक ज्ञानी बंदा जरूर होता है जो हर टाइम हर मिनट अपने बाकी के तीन टीममेट्स को एडवाइस ही करता रहता है कि ये गन चला या फिर ये गन चला, ये कम डैमेज करती है, ज़्यादा डैमेज करती है। तो इस तरह के ज्ञान वो पूरे गेम में देता रहता है। गाइस एक वेबसाइट है यूरो गेम्स, जिन्होंने अभी हाल ही में एक सर्वे किया था जहां पर pubg के लेटेस्ट अपडेट के अकॉर्डिंग जितनी भी यहाँ पर गन्स यूज होती है pubg गेम में उन सभी का डैमेज कैलकुलेट किया गया था। तो अब गाइस मैं आप लोगों को हर गन का यहाँ पर डैमेज बताने वाला हूँ। गाइस मैं यहाँ पर स्नाइपर वाले सेक्शन को कवर नहीं करने वाला। आप लोग गाइस ऑलरेडी जानते हो कि यहाँ पर टॉप पे जो बेस्ट स्नाइपर है वो ओम है, उसके बाद एम टू फोर आती है, फिर यहाँ पर आती है कार 98 एंड then lastly यहाँ पर विन 94 आती है। सो गाइस सबसे पहले आप बात करते हैं एआर और एलएमजी की। अब यार एलएमजी से मेरे यहाँ पर मतलब है एम टू फोर नाइन जैसी बड़ी गन। सो गाइस आप लोग सुनकर हैरान रह जाओगे कि यहाँ पर जो फर्स्ट पोजीशन पर आता है जिसका सबसे ज्यादा डैमेज है एआर में वो है गाइस डीपी ट्वेंटी एट। अब यार डीपी ट्वेंटी एट का यहाँ पर जो बेस डैमेज है वो 51 है, लेकिन यार तभी भी लोग इसको क्लोज रेंज में यूज नहीं करते क्योंकि इसका जो फायर रेट है वो बहुत ही ज्यादा है, जिसकी वजह से गाइस अगर सामने वाले पे उजी जैसी गन है जिसका फायर रेट बहुत ही कम है तो वो आराम से डीपी ट्वेंटी एट वाले को खत्म कर देगा। तो इसलिए गाइस डीपी को मोस्टली लोग लॉन्ग रेंज के लिए ही यूज करते हैं। लेकिन गाइस डीपी ट्वेंटी एट का डैमेज सबसे ज्यादा है। अगर मैं कंपेयर करता हूँ जितनी भी एआर है फिर जितनी भी एलएमजी है जैसे एम टू फोर नाइन, उन सभी से ज्यादा डैमेज यहाँ पर डीपी ट्वेंटी एट का है जो कि फिफ्टी वन है। इसके बाद गाइस यहाँ सेकंड पोजीशन पर आता है ग्रोजा, एम के फोर्टी सेवन म्यूटेंट और ए के एम, इन तीनों का डैमेज सेम है जो कि 49 है। फिर गाइस यहाँ पर थर्ड पोजीशन पर आता है एम सेवन सिक्स टू जिसका डैमेज 47 है। फिर गाइस यहाँ पर एम टू फोर नाइन आती है फोर्थ पोजीशन पर जिसका डैमेज 45 है। एंड then lastly guys बाकी जितनी भी ए आर गन बच गई उन सब का डैमेज 43 है, जैसे कि ऑग A three, M four one six, G three six C, Q B Z ninety five, SCAR L, M one six A four, इन सभी का डैमेज 43 है। फिर बात करो अगर एस एम जी गन्स की, तो गाइस यहाँ पर जो गन फर्स्ट पोजीशन पे है ना वो आप लोग बहुत ही कम यूज करते होगे, लेकिन उसका जो डैमेज है वो बहुत ही ज़्यादा है। यहाँ पर जो फर्स्ट पोजीशन होल्ड करती है वो है टॉमी गन, इसका जो डैमेज है वो 40 है। फिर यहाँ पर जो सेकंड पोजीशन पे आती है वो है यू एम पी फोर्टी फाइव, इसका डैमेज 39 है। देन यहाँ पर थर्ड पोजीशन पर जो आती है वो पी पी बाइजन, इसका डैमेज 35 है। फिर फोर्थ पोजीशन पर यहाँ पे आती है एम पी फाइव के, इसका डैमेज 33 है। फिर यहाँ पर फिफ्थ पोजीशन पे आती है वेक्टर, जिसका डैमेज 31 है। फिर यहाँ पर लास्ट पोजीशन पर आता है उजी, जिसका डैमेज 26 है। अब मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग बोल रहे होंगे कि यार उजी को जब हम यूज करते हैं तो बंदा तुरंत ही मर जाता है, तो इसका डैमेज इतना कम कैसे है। तो गाइस मैं आप लोगों को बताया था उजी का जो फायर रेट है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो गोली है वो बहुत ही तेजी से निकलती है और यहाँ पर इसका डैमेज कम होने के बावजूद भी ये क्लोज रेंज में एक बंदे को नॉक कर देती है। सो इसलिए आप लोगों ने देखा होगा कि गाइस मोस्टली जो भी कोई रश खेलता है क्लोज रेंज में ज्यादातर उजी को यूज करते हैं। फिर गाइस बात करता हूँ अगर शॉर्ट गन की, तो यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन पे दो गन है, पहली है एस सिक्स एट सिक्स, फिर यहाँ पर दूसरी है एस वन एट नाइन सेवन। अब इन दोनों का ही डैमेज 216 है, बहुत ही ज्यादा डैमेज है गाइस, यहाँ पर एक शॉट में बंदा नॉक हो जाता है। फिर यहाँ पर जो सेकंड पोजीशन पर आती है वो एस ट्वेल्व के, अब इसका डैमेज वन नाइनटी एट है। फिर यहाँ पर बात करो अब अगर मिली वेपन्स की, तो गाइस यहाँ पर पहली गन जो है उसका डैमेज बहुत ही ज्यादा है, लेकिन उसको बहुत ही कम लोग यूज करते हैं, और वो है क्रॉसबो। क्रॉसबो का डैमेज 105 है, जी हाँ 105। अब क्रॉसबो यार वही बंदे यूज करते हैं जिनका एम बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है, क्योंकि यहाँ पर पहली बात जो आप लोग को एमो मिलती है, जो बोज मिलते हैं वो बहुत ही ज्यादा लिमिटेड होती है। उसके बाद यहाँ पर यार एक बो को रीलोड करने में बहुत ही ज्यादा टाइम लगता है, सो जनरली तो इसको कोई यूज नहीं करता, लेकिन जब कुछ नहीं मिलता तो भाई इसी को हाथ में उठाना पड़ता है। और जिनका एम बहुत अच्छा होता है, अगर आप सीधा हेड पे मारोगे तो आप बंदे को एक शॉट में भी नॉक कर सकते हो। फिर यहाँ पर सेकंड पोजीशन पर आता है पैन, जिसका डैमेज 80 है। फिर बाकी जितने भी आप मीली वेपन्स बच गए उन सबका डैमेज 60 है। सो गाइज ये था यार पूरा एक pubg फैक्ट के ऊपर वीडियो।
आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक करो। मैं facttecz का यहाँ पर फैन हूँ तो गाइस इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा उनकी तरह बोलने की कोशिश करी है। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। और यार वीडियो को जरूर से लाइक कर दिया करो यार, इस तरह की फैक्ट वाली वीडियो बनाने के लिए बहुत ज्यादा रिसर्च वर्क करना पड़ता है, तो वीडियो को अप्रिशिएट किया करो और उसको लाइक कर दिया करो। आपकी एक लाइक से यार बहुत ही ज्यादा मोटिवेशन मिलती है और ऐसी वीडियोस बनाने के लिए। सो गाइस बस यार आज की वीडियो के लिए इतना यार, उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो कर देना लाइक, और ऐसी वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को भी कर दो सब्सक्राइब। अब मैं मिलता हूँ आप लोगों से एक और कमाल वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and see ya.